Everyone, this is SHANKAR BEDIYA। आप सभी देख रहे हैं बेदिया क्लास में झारखंड का सामान्य परिचय। झारखंड का सामान्य परिचय इस क्लास का लेक्चर है का झारखंड एग्जाम जेएसएससी जेपीएससी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो इससे रिलेटेड हम लोग आज सेवेंटीज सेवेंटी एमसीक्यू क्वेश्चन करने वाले हैं। तो काफ़ी इम्पोर्टेंट रहेगा ये आपके झारखंड रिलेटेड किसी भी एग्जाम के लिए। तो इस लेक्चर को जरूर अंत तक देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला सवाल से। झारखंड राज्य का गठन कब किया गया था? सही उत्तर क्या हो जाएगा? 15 नवंबर 2000 को झारखंड राज्य का गठन किया गया था। अगला सवाल है, झारखंड गठन की दृष्टि से भारत के राज्यों में झारखंड का स्थान कौन सा है? तो सही उत्तर हो जाएगा 28वां। झारखंड गठन की दृष्टि से भारत के राज्यों में झारखंड का स्थान 28वां है। झारखंड राज्य की राजधानी कहाँ है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? रांची झारखंड राज्य की राजधानी है। रांची हमारा ये है, झारखंड राज्य की राजधानी रांची है। अगला सवाल है, झारखंड राज्य की उपराजधानी कहाँ है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? देवघर। देवघर झारखंड राज्य की उपराजधानी है। मैप में देख लीजिए, देवघर हमारा यहाँ पर है। अगला सवाल है, झारखंड सरकार द्वारा राज्य में 3 नई उप राजधानियों का प्रस्ताव है, इनमें से कौन सा एक शहर इसमें शामिल नहीं है? तो 3 नई उपराजधानियों का प्रस्ताव है, वो है चाईबासा, कोडरमा और गिरिडीह। तो ये इसका उत्तर, सही उत्तर क्या हो जाएगा? मेदिनीनगर, जो कि इस प्रस्ताव में ये शहर शामिल नहीं है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? मेदिनीनगर। अगला सवाल है, झारखंड राज्य का अक्षांशीय विस्तार कितना है? अक्षांशीय विस्तार देखिए, ये हमारा पृथ्वी है और यहाँ इसको हम लोग बोलते हैं नॉर्थ पोल, इसको साउथ पोल, और ये जो बीच वाली जो रेखा होती है उसको हम लोग भूमध्य रेखा कहते हैं। इसके समांतर रेखा को हम लोग क्या कहते हैं? अक्षांश रेखा। ये हमारी अक्षांश रेखा है जो भूमध्य रेखा के समांतर होती है, और ये सब रेखाएं जो एक पोल से दूसरे पोल को मिलाती हैं ये देशांतर रेखा कहलाती है। तो अक्षांशीय विस्तार हमारा है झारखंड का, का सही उत्तर हो जाएगा 21 डिग्री अंठावन मिनट 10 सेकेंड से 25 डिग्री 19 मिनट 15 सेकेंड उत्तरी अक्षांश। यानी देखिए, यदि नॉर्थ अक्षांश रेखाएं यानी उत्तरी अक्षांश रेखाएं इस लाइन में दिखाई गई है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है बाईस डिग्री नॉर्थ, यानी यहाँ से थोड़ा सा कम, यानी इस पॉइंट से देखिए इक्कीस डिग्री अंठावन मिनट से स्टार्ट होके हमारा इस पॉइंट तक क्या है हमारा पच्चीस डिग्री उन्नीस मिनट पंद्रह सेकेंड, ये टोटल डिस्टेंस हमारा है अक्षांशीय विस्तार। अगला सवाल है, झारखंड राज्य का देशांतरीय विस्तार कितना है? देशांतरीय विस्तार कितना है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकेंड से सतासी डिग्री संतावन मिनट पूर्वी देशांतर, पूर्वी देशांतर में है। तो यहाँ पर देखिए ये देशांतरीय, पूर्वी देशांतरीय विस्तार है। तो यहाँ से लेके इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक का जो विस्तार है वो है तिरासी डिग्री, तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकेंड से सतासी डिग्री संतावन मिनट पूर्वी देशांतर। यानी इस पॉइंट को यदि कहेंगे देखेंगे तो तिरासी डिग्री उन्नीस पॉइंट आएगा, उन्नीस मिनट आएगा, जबकि इस पॉइंट में आपका आ जाएगा सतासी डिग्री संतावन मिनट आ जाएगा। तो इस तरह से झारखंड राज्य का देशांतरीय विस्तार है तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकेंड से सतासी डिग्री संतावन मिनट पूर्वी देशांतर। अगला सवाल है, झारखंड राज्य का उत्तर से दक्षिण की ओर विस्तार कितना है? तो उत्तर में देखिए बिहार होता है, तो उत्तर से, उत्तर से, उत्तर से दक्षिण तक का जो डिस्टेंस है वो पूछ रहा है, तो वो डिस्टेंस होता है तीन सौ अस्सी किलोमीटर, तीन सौ अस्सी किलोमीटर। तो ये डिस्टेंस हमारा कितना है? तीन सौ अस्सी किलोमीटर, तीन सौ अस्सी किलोमीटर। अगला सवाल है, झारखंड राज्य का पूर्व से पश्चिम की ओर विस्तार कितना है? पूर्व है इधर से पश्चिम की ओर विस्तार, पूर्व से पश्चिम की ओर विस्तार कितना है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चार सौ तिरसठ किलोमीटर, चार सौ तिरसठ किलोमीटर पूर्व से पश्चिम की ओर विस्तार है। झारखंड राज्य के भौगोलिक सीमा के संबंध में निम्न में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? कहा जा रहा है उत्तर में बिहार है, जरूर बिहार है, सही है ये। दक्षिण में छत्तीसगढ़ है, दक्षिण में छत्तीसगढ़ नहीं है, ये दक्षिण में उड़ीसा है, झारखंड के दक्षिण में उड़ीसा होता है। तो इसका गलत उत्तर हो जाएगा ये कि दक्षिण में छत्तीसगढ़ है। तो इस सवाल के अनुसार आपका सही उत्तर ये है, दक्षिण में छत्तीसगढ़ है। तो ये हो गया। अगला सवाल हमारा है, झारखंड राज्य के दक्षिण में निम्न में से कौन सा राज्य स्थित है? तो दक्षिण में निम्न में से कौन सा राज्य स्थित है?
तो देख सकते हैं दक्षिण में कौन सा राज्य स्थित है? तो उड़ीसा है। झारखंड राज्य का क्षेत्रफल कितना है? झारखंड राज्य का क्षेत्रफल है हमारा उनासी हजार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर। उनासी हजार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर झारखंड राज्य का क्षेत्रफल है। क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का भारत के राज्यों में स्थान कितना है? क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का भारत के राज्यों में स्थान कितना है? पंद्रहवां है। इसका सही उत्तर हो जाएगा पंद्रहवां। झारखंड राज्य का भूभाग देश के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा two point four two percent. Two point four two percent देश के क्षेत्रफल का two point four two percent Jharkhand का क्षेत्रफल है। झारखंड राज्य का ग्रामीण क्षेत्रफल वर्ग किलोमीटर में कितना है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सतहत्तर हजार नौ सौ बाईस। सतहत्तर हजार नौ सौ बाईस वर्ग किलोमीटर झारखंड राज्य का ग्रामीण क्षेत्रफल है। अगला सवाल देखते हैं, झारखंड राज्य का शहरी क्षेत्रफल कितना है? तो झारखंड राज्य का शहरी क्षेत्रफल एक हजार सात सौ बिरानवे वर्ग किलोमीटर होता है। झारखंड राज्य के वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो सीपी राधाकृष्णन। झारखंड राज्य के वर्तमान राधा वर्तमान राज्यपाल कौन है? सीपी राधाकृष्णन। देखिए ये सीपी राधाकृष्णन है जो 18 फरवरी 2023 को झारखंड के उपराज्यपाल बने थे। जो रमेश बैस, इससे पहले जो राज्यपाल थे वो उनका नाम था रमेश बैस। अगला सवाल, झारखंड के राज्यपाल के क्रमानुसार सीपी राधाकृष्णन का क्रम कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ग्यारह। अगला सवाल है, झारखंड राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? तो वर्तमान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन है। हेमंत सोरेन वर्तमान मुख्यमंत्री हैं, ठीक है, जो 29 दिसंबर 2019 को मुख्यमंत्री का पदभार संभाले थे, जो अभी तक बने हुए हैं। झारखंड के मुख्यमंत्री के क्रमानुसार हेमंत सोरेन का क्रम है, वो क्रम है ग्यारहवां। अगला सवाल है, झारखंड राज्य में अभी तक कुल कितने व्यक्ति मुख्यमंत्री के पद पर आसीन हुए हैं? सही उत्तर है छह। अभी तक छह व्यक्ति मुख्यमंत्री के पद पर आसीन हुए हैं। झारखंड के वर्तमान विधानसभा अध्यक्ष कौन है? उनका नाम है रविंद्रनाथ महतो। झारखंड के वर्तमान विधानसभा अध्यक्ष का नाम है रविंद्रनाथ महतो। झारखंड विधानसभा में विपक्ष के नेता कौन है अभी? तो अभी पद जो है रिक्त है। इसका सही उत्तर वर्तमान में अभी झारखंड विधानसभा में विपक्ष का पद रिक्त है। वर्तमान समय में बाबूलाल मरांडी का संबंध निम्न में से किस राजनीतिक दल से है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भाजपा। बाबूलाल मरांडी भाजपा के राजनीतिक, भाजपा राजनीतिक दल के सदस्य हैं। वर्तमान समय में झारखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो न्यायमूर्ति संजय कुमार मिश्रा वर्तमान समय में झारखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। अगला सवाल है, झारखंड राज्य में विधानसभा सीटों की कुल संख्या कितनी है? तो झारखंड राज्य में विधानसभा की कुल सीटों की संख्या बिरासी है। झारखंड के विधानसभा हेतु कितने सदस्यों का निर्वाचन किया जाता है? तो इसका सही उत्तर है इक्यासी सदस्य। एक सदस्य क्या होता है? मनोनीत किया जाता है। तो मात्र इक्यासी सदस्यों का चुनाव होता है। अगला सवाल है, झारखंड राज्य में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? तो झारखंड में, झारखंड राज्य में लोकसभा की कुल चौदह सीटें हैं। झारखंड राज्य की लोकसभा सीटों में से कितने सीटें अनुसूचित जनजाति हेतु आरक्षित हैं? अनुसूचित जनजाति हेतु आरक्षित कितने सीटें हैं? तो पांच सीटें हैं। एमपी का पांच सीटें एसटी के लिए आरक्षित है। झारखंड राज्य की लोकसभा सीटों में से कितने सीटें अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षित है? इसका सही उत्तर है एक, माने एससी के लिए एमपी का एक सीट रिजर्व है झारखंड में। अगला सवाल है, झारखंड राज्य में राज्यसभा की कुल कितने सीटें हैं? तो झारखंड राज्य में राज्यसभा की कुल छह सीटें हैं। कितने सीटें हैं? छह सीटें हैं। सही उत्तर हो जाएगा छह। झारखंड राज्य में प्रमंडलों की संख्या कितनी है? झारखंड राज्य में प्रमंडलों की संख्या कितनी है? पांच है। प्रमंडलों की संख्या पांच है। झारखंड राज्य में कि, जिलों की संख्या कितनी है? तो अभी झारखंड राज्य में कितने जिलों की संख्या है? तो चौबीस है। झारखंड राज्य निर्माण के समय राज्य में जिलों की कुल संख्या कितनी है? तो जिलों की कुल संख्या है अठारह। झारखंड राज्य निर्माण के समय जिलों की कुल संख्या कितनी है? अठारह। झारखंड राज्य में अनुमंडलों की संख्या कितनी है? झारखंड राज्य में अनुमंडलों की संख्या पैंतालीस है। सही उत्तर क्या हो जाएगा? पैंतालीस। झारखंड राज्य निर्माण के समय राज्य में अनुमंडलों की संख्या कितनी थी? राज्य निर्माण के समय अनुमंडलों की संख्या कितनी थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तैंतीस। झारखंड जब बना था उस समय अनुमंडलों की संख्या तैंतीस थी। वर्तमान समय में झारखंड राज्य में प्रखंडों की कुल संख्या कितनी है? तो सही उत्तर हो जाएगा दो सौ चौसठ। यानी अभी जो झारखंड राज्य में प्रखंडों की कुल संख्या कितनी है? दो सौ चौसठ है। झारखंड राज्य में गांवों की कुल संख्या कितनी है? तो गांवों की कुल संख्या अभी बत्तीस हजार सात सौ छियालीस है। झारखंड राज्य में गांवों की कुल संख्या बत्तीस हजार सात सौ छियालीस है। राज्य में कुल कितने स्थानीय शहरी निकाय यानी छावनी बोर्ड सहित है? वह इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? पचास। अभी झारखंड राज्य में पचास स्थानीय शहरी निकाय हैं।
अगला सवाल है, झारखंड राज्य में नगर निगमों की कुल संख्या कितनी है? तो झारखंड राज्य में नगर निगमों की वर्तमान संख्या है नौ। नौ नगर निगम संख्या है। अगला सवाल है, झारखंड राज्य में नगर परिषदों की कुल संख्या कितनी है? नगर परिषदों की कुल संख्या कितनी है? तो बीस है। अभी झारखंड राज्य में नगर परिषदों की कुल संख्या कितनी है? बीस है। अगला सवाल है, झारखंड राज्य में नगर पंचायतों की कुल संख्या कितनी है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बीस। इसका भी बीस। नगर पंचायतों की कुल संख्या कितनी है? बीस। झारखंड राज्य में अधिसूचित क्षेत्र समितियों की संख्या कितनी है? तो झारखंड राज्य में अधिसूचित क्षेत्र समितियों की संख्या कितनी है? तो एक है। सही उत्तर क्या हो जाएगा? एक। एक। अगला सवाल है, झारखंड में में निम्न में से कौन एक अधिसूचित क्षेत्र समिति है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है जमशेदपुर। जमशेदपुर क्या है? अधिसूचित क्षेत्र समिति है। सही उत्तर हो जाएगा जमशेदपुर। अगला सवाल है, रांची नगर निगम की स्थापना की गई थी, कब की गई थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ उनासी को रांची नगर निगम की स्थापना की गई थी। झारखंड राज्य में एक लाख से अधिक परंतु दस लाख से कम जनसंख्या वाले जिलों की संख्या कितनी है? तो इसका सही उत्तर है दस। दस ऐसे जिले हैं जिनकी जनसंख्या एक लाख से अधिक है और दस लाख से कम है। अगला सवाल है, झारखंड राज्य में महानगरों की कुल संख्या वर्तमान में कितनी है? तो महानगरों की कुल संख्या वर्तमान में तीन है। सही उत्तर हो जाएगा तीन। झारखंड राज्य में छावनी बोर्ड की संख्या कितनी है? तो एक है। सही उत्तर हो जाएगा एक। झारखंड में छावनी बोर्ड अवस्थित है, कहाँ पर अवस्थित है? सही उत्तर हो जाएगा रामगढ़। रामगढ़ में छावनी बोर्ड अवस्थित है। झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार झारखंड राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या कितनी है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या तीन हजार तीन सौ सड़सठ किलोमीटर। तीन हजार तीन सौ सड़सठ किलोमीटर जो है एनएच है हमारे पास झारखंड में, तीन हजार तीन सौ सड़सठ एनएच की लंबाई। अगला सवाल है, झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार झारखंड राज्य में राजकीय राजमार्ग की लंबाई कितनी है? राजकीय राजमार्ग की लंबाई एक हजार दो सौ बत्तीस किलोमीटर है। एक हजार दो सौ बत्तीस किलोमीटर।
झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार झारखंड राज्य में विश्वविद्यालयों की कुल संख्या, जिसमें निजी और खुला विश्वविद्यालय सहित, कितनी है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा छत्तीस। सही उत्तर हो जाएगा छत्तीस। झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार राज्य में राष्ट्रीय महत्व के संस्थान कितने हैं? इसका सही उत्तर हो जाएगा पाँच। सही उत्तर हो जाएगा पाँच। झारखंड राज्य की प्रथम राजकीय भाषा क्या है? प्रथम राजकीय भाषा है हिंदी। सही उत्तर हो जाएगा हिंदी। झारखंड राज्य में कुल कितनी भाषाओं को दूसरी राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है? सही उत्तर हो जाएगा सोलह। सोलह भाषाओं को दूसरी राजभाषा का दर्जा प्राप्त किया दिया गया है। निम्न में से कौन सी एक झारखंड राज्य की दूसरी राजभाषा है? खोरठा, पंचपरगनिया, अंगिका। यानी ये भी, ये तीनों दूसरी राजभाषा के दर्जा में है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इनमें से सभी। झारखंड राज्य के गठन के बाद राज्य में कुल कितने जिलों का गठन किया गया? तो सही उत्तर हो जाएगा बी, यानी सिक्स। यानी झारखंड राज्य के समय जिला कितना था? अठारह। अभी कितना बना? चौबीस। तो चौबीस में से अठारह घटा दीजिएगा तो आपका आ जाएगा छः, यानी छह जिलों का गठन किया गया अभी तक। झारखंड राज्य के किस जिले में प्रखंडों की संख्या सर्वाधिक है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पलामू। पलामू ऐसा जिला जहां प्रखंडों की संख्या सबसे ज्यादा है। राज्य में दूसरा सर्वाधिक प्रखंड वाला जिला कौन सा है? इसका सही उत्तर हो जाएगा गढ़वा। अगला सवाल है, झारखंड राज्य के किस प्रमंडल में जिलों की संख्या सर्वाधिक है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल है, जहां पर जिलों की संख्या सबसे ज्यादा है। झारखंड राज्य का नवीनतम प्रमंडल कौन है? अभी नया नया जो बना है वो उसका प्रमंडल नाम क्या है? कोल्हान। सही उत्तर हो जाएगा कोल्हान। झारखंड राज्य का सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र कौन सा है? झारखंड राज्य का बड़ा संसदीय क्षेत्र पश्चिमी सिंहभूम। सही उत्तर क्या हो जाएगा? पश्चिमी सिंहभूम। झारखंड राज्य का सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चतरा। छोटा संसदीय क्षेत्र कौन सा है? चतरा। झारखंड राज्य में कुल कितने जनजाति पुरान जनजाति सहित निवास करते हैं? तो टोटल जो जनजाति है अभी वह तैतीस है। सही उत्तर हो जाएगा तैतीस। झारखंड में कुल कितने आदिम जनजाति हैं? कुल कितने आदिम जनजाति हैं झारखंड में? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आठ। कुल आठ आदिम जनजाति हैं झारखंड में। राज्य में कुल कितने केंद्रीय कारा हैं? तो राज्य में कुल सात केंद्रीय कारा हैं। सही उत्तर हो जाएगा सात। किस वर्ष झारखंड में पहली बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया? तो 2009 में एक बार झारखंड में राष्ट्रपति शासन लगाया गया।
अगला सवाल है, राज्य गठन के बाद निर्मित किया गया पहला जिला कौन सा है? पहला जिला बना था सबसे पहले लातेहार, सही उत्तर हो जाएगा लातेहार। राज्य झारखंड झारखंड राज्य के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत ग्रामीण क्षेत्रफल है? सबसे ज्यादा यहाँ ग्रामीण गांव ही पाया जाता है, तो संतानवे पॉइंट टू फाइव परसेंट, सबसे ज्यादा संतानवे पॉइंट टू फाइव परसेंट जो क्षेत्रफल है वो ग्रामीण क्षेत्रफल है। झारखंड राज्य के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत शहरी क्षेत्रफल है? इसका सही उत्तर हो जाएगा two point two five, two point two five मात्र कुल क्षेत्रफल का two point two five percent जो है शहरी क्षेत्रफल है। तो ये था हमारा, ये था हमारा सत्तर महत्वपूर्ण क्वेश्चन झारखंड का सामान्य परिचय से संबंधित, जो कि सभी को पता होना चाहिए और यह बहुत ही महत्वपूर्ण है झारखंड एग्जाम जेएसएससी या जेपीएससी के लिए। तो इसी तरह का वीडियो मैं बनाते रहूँगा। आप सभी से निवेदन है कि यूट्यूब चैनल बेदिया क्लास को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें ताकि इन्फॉर्मेशन आपको मिलता रहे। तो अगले वीडियो में जल्द लेकर आऊँगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय जोहार। आप सभी का दिन सफल, सुखद और सुंदर हो।